नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का Bharat Rahasya Channel में हम स्वागत करते हैं और एक महत्वपूर्ण जानकारी आपको देने जा रहे हैं जो कि सूर्य ग्रहण से संबंधित है। 21 जून 2020 को यानी कि रविवार को सूर्य ग्रहण सुबह दस बजकर तेरह मिनट से दोपहर एक बजकर उनपचास मिनट तक रहेगा। सूर्य ग्रहण लगने से 12 घंटे पहले सूतक लग जाता है, ऐसी धार्मिक मान्यता है। ऐसे में सूतक का समय 20 जून की रात दस बजकर बारह मिनट से शुरू हो जाएगा और ये तब तक जारी रहेगा जब तक कि सूर्य ग्रहण समाप्त न हो जाए। ये ग्रहण देश और विदेश के लिहाज से अशुभ रहने वाला है। ग्रहण पर मंगल की दृष्टि पड़ने से देश में विपदाएं और नकारात्मकता भी हावी रह सकती है, ऐसा ज्योतिष शास्त्रियों का मानना है। धार्मिक नज़रिए से ग्रहण को अशुभ माना जाता है। इसमें राहु सूर्य को ग्रास कर लेता है, यानी कि अगर साधारण बोलचाल की भाषा में कहें तो राहु सूर्य को अपने मुख में रख लेता है, खाने का प्रयास करता है। ऐसी स्थिति में सूर्य कष्ट में रहते हैं और इस समय अगर आप सूर्य मंत्र का जाप करते हैं तो कहते हैं कि उससे सूर्य को राहत मिलती है और आपके लिए सूर्य भाग्योदय कारक हो सकते हैं। इसीलिए हमारे पुराणों में और जानकार ऋषि मुनि, यहाँ तक कि वर्तमान समय के कई ज्योतिष ये कहते हैं कि जब ग्रहण लगा हो, चाहे वो सूर्य ग्रहण हो या चंद्र ग्रहण, ऐसे समय आपको अपने इष्ट देव की आराधना करनी चाहिए। हाँ, मूर्तियों को स्पष्ट रूप से छूने के लिए मना किया गया है, लेकिन आप मंत्र का जाप कर सकते हैं। ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमः शिवाय, या और भी जैसे कि सूर्य मंत्र है, ओम घृणी सूर्याय नमः, ऐसे किसी भी मंत्र को आप जप सकते हैं। 21 जून को होने वाले सूर्य ग्रहण में एक साथ 6 ग्रह वक्री रहेंगे। इस दिन बुध, गुरु, शुक्र, शनि और राहु केतु ये सभी ग्रह वक्री रहेंगे और ऐसे में देखना होगा कि ये ग्रहण क्या असर दिखाता है। इस सूर्य ग्रहण पर रिंग ऑफ फायर का भी नज़ारा देखने को मिल सकता है, यानी कि जिसमें सूर्य आसमान में एक चमकते हुए कंगन की तरह दिखाई देगा। लेकिन हमारा आप सभी से निवेदन है कि खुली आंखों से भूल कर भी सूर्य की ओर ना देखें। जब सूर्य और पृथ्वी के बीच में चंद्रमा आ जाता है तो सूर्य की रोशनी पृथ्वी तक नहीं पहुंच पाती। इस वैज्ञानिक घटना को सूर्य ग्रहण कहते हैं, जिसका अपना धार्मिक महत्व है, पौराणिक महत्व है। 21 जून का दिन सूर्य और पृथ्वी का ऐसा दिन है जहां उनके बीच में चंद्रमा आने वाला है और सूर्य का आधे से ज़्यादा हिस्सा छिप जाने वाला है। 21 जून को सूर्य ग्रहण के दिन सूर्य कर्क रेखा के एकदम ठीक ऊपर आ जाएंगे और 21 जून का दिन साल का सबसे बड़ा दिन भी माना जाता है, आप सब जानते ही होंगे। और ऐसा संयोग दूसरी बार बना है जब साल के सबसे बड़े दिन पर सूर्य ग्रहण लग रहा है और इसके क्या मायने हैं, लोग अलग-अलग मतलब निकाल रहे हैं। इससे पहले 19 साल पहले 2001 में 21 जून को सूर्य ग्रहण लगा था। 21 जून को सूर्य ग्रहण के दिन रविवार भी पड़ रहा है। आपको पता ही होगा कि रविवार का दिन सूर्य देव का दिन माना जाता है, तो ज़्यादा अच्छा होगा कि आप रविवार के दिन सूर्य मंत्र का या भगवान विष्णु के मंत्र का जाप करें। सूर्य ग्रहण के दिन सभी 9 ग्रहों में से 6 ग्रह वक्री चाल में रहेंगे। इनका उल्टा असर, इनका बुरा असर आपके ऊपर ना पड़े, इसलिए आपको सावधानी रखनी है, मंत्र का जाप करना है और साथ ही साथ अपने खाने पीने की जो चीज़ें हैं उसमें धार्मिक मान्यता के अनुसार तुलसी दल को या कुश को रख देना है ताकि उसकी बुरी शक्तियां नष्ट हो जाए या ग्रहण की नकारात्मकता आपकी चीज़ों को न छू पाए। यही कारण है कि तमाम तरीके की सावधानियां बताई जाती है। तो जिन्हें सूतक की आवश्यकता थी, हमने सूतक का भी समय बता दिया है और साथ ही साथ ग्रहण को खुले आंखों से नहीं देखने की भी हमने हिदायत दी है। इन सभी चीज़ों को देखते हुए अब हम उम्मीद करते हैं कि आप उचित सावधानी बरतेंगे और अपने आप को सुरक्षित रखेंगे। धन्यवाद।